स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। हम बात करने वाले हैं आज के राशिफल की। एक सितंबर और दो सितंबर के दिन आपके कैसे व्यतीत होंगे, संपूर्ण विस्तृत चर्चा करेंगे नक्षत्रों के आधार पे। और आज मैं एक खास उपाय भी बताऊंगी जो आपको दो तारीख को करना है। तो शुरू करते हैं राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के चंद्रमा की स्थिति देखें तो एक तारीख को चंद्रमा चलेंगे फोर्थ हाउस में और दो तारीख को चलेंगे आपके फिफ्थ हाउस में। ये जो चंद्रमा चल रहे हैं एक तारीख को ये बुध के नक्षत्र में चलेंगे और दो तारीख को चलेंगे ये मघा नक्षत्र में, जो कि पितरों का है। तो ये दोनों ही दिन आपके लिए सफलता देने वाले हैं। नौकरी में भी सफलता मिलेगी, साथ ही साथ आपको कार्य क्षेत्र में भी स्थितियां फेवरेबल मिलेगी। आपके लिए काफ़ी अच्छा समय ये रहेगा। बस आपको क्या ध्यान रखना है इस दिन, आपको अपने क्रोध से बचना है। तो स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा, बस क्रोध की ही आपके शरीर के अंदर अधिकता रह सकती है और उससे अगर आप बच लिए तो काफ़ी कुछ अपने कार्य क्षेत्र में आप अच्छा कर पाएंगे। हालांकि छुट्टी का दिन रहेगा एक तारीख को, परंतु दो तारीख का दिन आपके लिए बढ़िया रहेगा। कोई शुभ समाचार भी आपको मिल जाएगा, क्योंकि बुध के नक्षत्र में चंद्रमा चलेंगे स्टार्टिंग के अंदर एक तारीख को और दो तारीख को भी मघा के नक्षत्र में चलेंगे, तो बढ़िया है आपके लिए दिन। कुल मिला के आपके आय में स्थिरता रहेगी, काम आपके बनेंगे, बिजनेस में भी स्थितियां पक्ष के रहेगी, कोई मन में चिंता आपके चलती रहेगी, उस चिंता को आप अल्टीमेटली दूर कर लेंगे। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तालमेल बैठा के चलना पड़ेगा। अपने जीवन साथी का मनोबल बढ़ाएं, बढ़ाएं आप, क्योंकि शुक्र आपके सिक्स हाउस, हाउस में चल रहे हैं। इस कारण से थोड़ी सी प्रॉब्लम वहाँ पे चल रही है, क्योंकि केतु के कारण होने के कारण थोड़ा सा डिटैचमेंट रहेगा। घूमने फिरने का भी योग मिले बनेगा जीवन साथी के साथ। एक तारीख को एक तारीख को सुबह नहीं घूमे तो शाम को अवश्य ही घूमेंगे और कोई लंबी दूरी की भी यात्रा संभव है या कोई घरेलू कार्य से आप घर से बाहर निकले। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, माता को ब्लड प्रेशर से संबंधित प्रॉब्लम रह सकती है। बिजनेस में काफ़ी कर्मशील रहेंगे आप, बहुत सक्रिय रहेंगे, परंतु फिर भी बिजनेस में लाभ की मात्रा आपकी आशा से थोड़ी सी कम रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बढ़िया दिन है दोनों ही दिन, जब वो अपना अच्छा प्रदर्शन करेंगे। कोई कंपटीशन का एग्जाम है तो आप एक तारीख और दो तारीख दोनों को अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। एक तारीख को अगर आप यात्रा टाल सकें तो टाल दीजिएगा, क्योंकि इस यात्रा के परिणाम यथेष्ट प्राप्त नहीं होंगे। परंतु जो स्टूडेंट्स हैं वो अवश्य ही यात्रा करें, उनके लिए सफलता देने वाला दिन ये रहने वाला है। अब हम उपाय की चर्चा करेंगे कि मेष राशि वालों को क्या उपाय करने चाहिए। देखिए, मेष राशि वालों को कोई भी महत्वपूर्ण और शुभ कार्य करना है तो ग्यारह बज के पचपन मिनट से लेके बारह बज के फोर्टी फाइव मिनट के बीच में करें। ये अभिजीत मुहूर्त है, इस समय शुरू किए गए कार्य सफलता देते हैं। दोनों ही दिन ये अभिजीत मुहूर्त है।
एक तारीख को आश्लेषा नक्षत्र है जो कि बुध का है, पूरे दिन ये रहेगा। इस दिन आप भगवान गणेश की आराधना करें, साथ ही साथ सूर्य नारायण की आराधना करें और अपने पिता की सेवा करके अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करें। दो तारीख को मघा नक्षत्र है, इसके स्वामी पितृ हैं, तो दो तारीख को दो काम आप अवश्य करें। पहला काम तो ये करें कि प्रातः उठते ही बिना स्नान किए, बिना मुंह धोए आप लोग मटकी में से एक लोटा जल लेके अपने मेन गेट के दोनों ओर छिड़के। ऐसा करने से पितृदेव तृप्त होंगे और इसी दिन सिद्धि योग भी बन रहा है। इस कारण से इस दिन आप कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो अवश्य ही कर लें। इस दिन शुरू किए गए कार्यों पे पितरों की भी कृपा रहेगी और पितरों को नमस्कार करके, पितरों का पूजन करके आप कार्य करें, आपको सफलता मिलेगी। साथ ही साथ इस दिन अगर आप गाय के पीठ के पीछे पीछे की तरफ जहाँ पे उसकी पूंछ होती है वहाँ अगर आप हाथ फेरते हैं तो पितृदेव तृप्त होते हैं, क्योंकि ये पितरों का स्थान होता है और गाय की आप सेवा भी अवश्य ही कीजिए। तो दिन आपके लिए बढ़िया चल रहे हैं, बस आपको अपने क्रोध पे नियंत्रण रखना है। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में जय श्री राम अवश्य ही लिखिए। बात करते हैं वृषभ राशि Taurus की। Taurus वालों के चंद्रमा चल रहे हैं तीसरे भाव के अंदर और फिर दो तारीख को चौथे भाव के अंदर आ जाएंगे। तो बुध के नक्षत्र में चलेंगे फर्स्ट दिन और दूसरे दिन चलेंगे पितरों के मघा नक्षत्र के दिन। इस दोनों ही दिनों की बात करें तो मेहनत का फल आपको पूरी तरीके से मिलेगा। पॉजिटिव दिन ये रहने वाले हैं, सोचे हुए सभी कार्य बनेंगे। एक तारीख को जितने भी पेंडिंग कार्य हैं आप उनको करिए, आपके सभी कार्य पूरे होंगे, क्योंकि जितने भी आप प्लानिंग बनाएंगे, कामों को लिस्ट बनाएंगे, सभी कार्य एक तारीख को आप पूर्ण कर लेंगे। व्यापार के लिए भी शुभ है। व्यापार में जो भी आप अभी तक प्लानिंग बना रहे थे उनको मूर्त रूप दीजिए, सब कुछ कार्य आपके सिद्ध होने वाले हैं। जॉब के लिए भी अच्छा है, वर्क प्लेस पर प्रशंसा मिलेगी। एक तारीख को छुट्टी का दिन है, परंतु दो तारीख को आपको कार्यों की सराहना अवश्य ही की जाएगी। लव लाइफ के लिए अच्छा है और आय की दृष्टि से अगर ये दोनों दिन देखें तो आय आपको अवश्य ही होगी ही होगी। वृश्चिक राशि वालों के लिए आय की स्थिति बहुत ही अच्छी बनी हुई है। दोनों दिन कहीं से भी आय प्राप्त हो, नौकरी से हो, जॉब से हो, रिश्तेदारों से हो, पिता से हो, फ्रेंड से हो, अवश्य ही इस दिन, इन दोनों ही दिन आपको धन आ रहा है। काफी अच्छा समय है आपका। दो प्रॉब्लम इस दिन भी चल रही है। पहली प्रॉब्लम ये है कि कार्य क्षेत्र में आप महिलाओं से दूरी बना के चलें, अगर आप पुरुष हो या स्त्री हो, कोई भी हो, महिलाओं से झंझट ट्राई बिल्कुल भी ना करें। साथ ही साथ आपको संतान की चिंता रहेगी मनी मन, तो बिल्कुल भी चिंता न करें, संतान आपकी सही कर रही है अपने क्षेत्र के अंदर। यात्रा भी आपकी इस समय अगर होती है तो यात्रा से लाभ होएगा, बिजनेस ट्रिप है तो उससे भी लाभ होएगा। कुल मिला के देखें तो किन किन लोगों के लिए ये दिन अच्छा रहने वाला है। जो लोग प्रॉपर्टी का कार्य करते हैं, इलेक्ट्रिक का करते हैं, पुलिस में, सेना में है, या संचार माध्यम या एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड कार्य करते हैं, तो वृषभ राशि वालों को फायदा होगा। अब बात करते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ भी अच्छी है। स्टूडेंट्स के लिए ये दिन बहुत ही बढ़िया है। जो लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी दोनों दिन बढ़िया है। साथ ही साथ जो लोग कानून की पढ़ाई कर रहे हैं, वकालत कर रहे हैं, लॉ फील्ड में, उनके लिए भी दिन बढ़िया है। अब बात करते हैं उपाय की।
उपाय में सबसे पहले कोई भी महत्वपूर्ण कार्य आपको दोनों दिन करने हैं तो आप ग्यारह बज के पचपन मिनट से बारह बज के फोर्टी सिक्स मिनट के बीच में कीजिए। यह अभिजीत मुहूर्त है, इस समय आप स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी कोई महत्वपूर्ण आपको प्रॉब्लम चल रही है बिजनेस से संबंधित, व्यापार से संबंधित, तो दो तारीख को आप अवश्य ही पितरों की पूजा कीजिए, क्योंकि पितरों का नक्षत्र भी है और सिद्धि योग भी है। इस कारण से व्यापार की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए प्रातः उठते ही सबसे पहले दो तारीख को मटकी के लोटे का जल लेके अपने मेन गेट के दोनों ओर छिड़कें और पितरों को प्रणाम करें। साथ ही साथ गाय को अवश्य ही रोटी दें, क्योंकि गाय में भी पितरों का निवास बताया गया है। ये दो काम आप दो तारीख को अवश्य करें। महीने में एक ही दिन आता है जब पितरों का दिन होता है, तो ये मघा नक्षत्र के स्वामी है पितृ। अब बात करते हैं एक तारीख के। एक तारीख को भैरव जी की पूजा अवश्य करें, क्योंकि एक तारीख को भैरव की पूजा भारत में कई जगह की जाएगी। चतुर्थी तिथि रहेगी और बुध का नक्षत्र रहेगा। भगवान गणेश की आराधना करना और पिता का सम्मान करना बहुत ही आपके लिए नई राह खोलेगा, नई रास्ते दिखाएगा। तो बने रहिए चैनल पे। वीडियो अच्छा लग रहा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में जय श्री राम अवश्य ही लिखिए। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि gemini के लिए कैसे रहेंगे एक तारीख और दो तारीख। देखिए, एक तारीख को चंद्रमा चल रहे हैं आपके दूसरे भाव में। दूसरा भाव होता है हमारे धन, कुटुंब और वाणी का। उसके बाद ये चंद्रमा दो तारीख को चले जाएंगे आपके पराक्रम, मेहनत और आपके मित्र मंडली के घर के अंदर। तो बुध के नक्षत्र में चलेंगे एक तारीख को। तो भगवान गणेश की आराधना करते हुए चलिए, साथ ही साथ पिता का सम्मान भी करते हुए चलिए। संडे का दिन है, अचानक से कुछ अवसर आपको प्राप्त होएंगे, यानी कि जॉब अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है, बिजनेस में भी कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अचानक धन प्राप्ति की स्थितियां एक तारीख को प्रबल रूप से बनी हुई है। दोस्तों और मित्रों का साथ भी मिलेगा, साथ ही साथ उनके संग घूमने का प्रोग्राम भी आपका हो सकता है। अच्छा समय बीतेगा। बस आपको क्या ध्यान रखना है, एक चीज का ध्यान रख, दो चीज का ध्यान रखना है। पहला तो यह है कि आप बिल्कुल भी जल्दबाजी न करें। मंगल आपको आवेशित कर सकता है, जल्दबाजी कर सकता है, क्रोध दिला सकता है छोटी बात पे, इस चीज से बचें। साथ ही साथ अपने आलस्य को त्यागें, क्योंकि कई अवसर आज आपके जीवन में आएंगे और कल भी आएंगे, उनको भुनाने के लिए आलस्य को दूर करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा समय है, आपको सब तरफ से सहयोग भी मिलेगा। और आप अगर कंपटीशन में दे रहे हैं एग्जाम तो आप एक उपाय करके चलिए। अगर एक तारीख को है तो भगवान भैरव की आराधना करके चलिए और, और सूर्य को जल चढ़ा के चलिए, आदित्य हृदय सूत्र का पाठ कीजिए। और अगर आपका दो तारीख को एग्जाम है तो अवश्य ही इस दिन पितरों को प्रणाम कीजिए, क्योंकि ये दिन है पितरों का। जिस दिन भी पितरों का दिन होता है, मघा नक्षत्र होता है, उस दिन पितरों को प्रणाम अगर हमने नहीं किया तो कितनी भी पूजा कर लो दिन सार्थक नहीं होगा, क्योंकि इस दिन के नक्षत्र के देवता ही पितर हैं। जब भी हम किसी नक्षत्र में जिस भी देवता का वास होता है उसको प्रणाम करते हैं तो ही कार्य बनते हैं। इसको इस टाइप से ले लीजिए आप, जब आप किसी के घर जाते हैं तो उसी गृह स्वामी को प्रणाम करते हैं। तो आज के एक तारीख के जो नक्षत्र के देवता हैं वो हैं भगवान बुध और दो तारीख के नक्षत्र के देवता है भगवान पितृ देवता। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। बिजनेस में गुरुदेव आपके बारहवें भाव में चल रहे हैं, इसलिए आपकी धार्मिक यात्रा होगी, आध्यात्मिक यात्रा होगी और बिजनेस के लिए ये दिन सामान्य है। एक तारीख को वैसे भी छुट्टी है, दो तारीख को भी आपके लिए सामान्य ही दिन है। परंतु जो लोग प्रॉपर्टी का, कंस्ट्रक्शन का, पुलिस का, सेना का या किसी भी केमिकल या दवा से संबंधित काम कारोबार करते हैं, उनके लिए लाभ की स्थितियां निर्मित हो रही है। जॉब में जो लोग बेरोजगार हैं उनको शुभ सूचना मिल सकती है, उनके एक आय का जरिया स्टार्ट हो सकता है। तो इस हिसाब से मिथुन राशि वाले भाग्यशाली रहेंगे क्योंकि उनकी आय में कुछ न कुछ शुरुआत हो रही है, आय की स्थितियां उनके लिए बढ़िया बन रही है। सभी मिथुन राशि वाले काफी बुद्धिमान रहेंगे और अवसरों का उपयोग भी करेंगे। स्वास्थ्य ठीक है, बस क्रोध से आपको बचना है। नौकरी में बदलाव की स्थितियां भी निर्मित हो रही है। जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उनके ट्रांसफर पोस्टिंग के योग बन रहे हैं और भागदौड़ भी रहेगी। महिलाओं से बिल्कुल भी आप झंझट ट्राई न करें। तो ये था मिथुन राशि वालों का राशिफल। अब उपाय की चर्चा कर लें। उपाय वैसे मैंने बता दिए, कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना है आपको दोनों ही दिन तो ग्यारह बज के पचपन से बारह बज के फोर्टी सिक्स मिनट के बीच में करें अभिजीत मुहूर्त में। दूसरा ये है कि एक तारीख को आश्लेषा बुध का नक्षत्र है, भगवान गणेश की आराधना और भगवान सूर्य देव की आराधना, आदित्य हृदय सूत्र का पाठ। दो तारीख को पितरों को प्रणाम करके हुए चलिए और भैरव आराधना भी आप एक तारीख को कर लीजिए, ये भी आपके लिए सुखद जीवन में परिवर्तन लाएगी। तो ये था राशिफल। बने रहिए चैनल पे। अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।